हमने जिता दिया तो बुरा थोड़ी किया है, है? सबको वोट दिए हमने, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारी लाइट चाहिए हमें।
हमारे मामा जो गए हमारी लाइट चली गई,
है? जो मामा जीते हैं फिर भी हमारी लाइट नहीं आ रही, जो मामा चले गए तो अब अंधेरा में रहेंगे हम।
अंधेरे में रहेंगे।
इन बच्चों के साथ साथ इनका पूरा वार्ड सीएम mohan yadav से नहीं बल्कि पूर्व सीएम शिवराज से गुहार लगा रहा है। महिलाएं कह रही हैं कि क्या हमने मामा के नाम पर वोट देकर गलती कर दी क्या? हमें दोबारा मामा चाहिए। दरअसल शिवपुरी की वार्ड क्रमांक तीस की महिलाओं को मामा की याद इसलिए सताने लगी है क्योंकि इनके वार्ड में पंद्रह दिन से बिजली नहीं आ रही। बिना बिजली के पचास से ज़्यादा घरों के लोग जूझ रहे हैं। ये मासूम बच्चे भी पढ़ नहीं पा रहे, इसलिए जोर जोर से मामा मामा कहकर गुहार लगा रहे हैं। महिलाओं का आरोप है कि शिकायत करने पर खराब डी पी बिजली विभाग ने लगा दी। अब महिलाएं धरने पर बैठने की चेतावनी दे रही हैं।
हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा समस्या है, ये गांव से बुरा सिस्टम हो रहा है यहाँ पे।
क्या दिक्कत आ रही है?
हमारे यहाँ पंद्रह दिन से बिल्कुल लाइट नहीं आ रही। हम अंधेरे में कब तक रहे? बच्चों के पेपर हैं, अगर बच्चे फेल हो जाएंगे कौन जिम्मेदारी लेगा? हमारे आदमी काम करने जाए तो हम अंधेरे में खाना कैसे बनाएं? उजाला होगा जब ही तो खाना बनेगा, अंधेरे में कुछ भी ना दिख रहा ना कुछ हो रहा।
कितने दिन से लोग
पंद्रह दिन से हम बहुत परेशान हैं, सभी महिलाएं सभी पुरुष परेशान हैं। यहाँ पे
तो विद्युत विभाग के अधिकारियों से कोई इसकी
अधिकारियों के हम गए थे तो वो हमारे यहाँ पे डी पी रख गए, लेकिन ऐसी डी पी रख गए तो लाइट ही नहीं आ रही। क्या मतलब है ये?
पंद्रह दिन से बिल्कुल लाइट नहीं
पंद्रह दिन से बिल्कुल हमने लाइट नहीं देखी है और लोकल डी पी रख के गए, क्या मतलब है ये? यहाँ पे क्या इंसान नहीं रहते? हमने जिता दिया तो बुरा थोड़ी किया है, है? सबको वोट दिए हमने, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमारी लाइट चाहिए हमें।
हमारे मामा जो गए हमारी लाइट चली गई,
है? जो मामा जीते हैं फिर भी हमारी लाइट नहीं आ रही, जो मामा चले गए तो अब अंधेरा में रहेंगे हम।
अंधेरे में रहेंगे हम।
हमने मामा को वोट दे के गलती करी क्या?
मामा को वापसी चाहते होगे आप?
वापसी चाहते हैं हम, हमें मामा चाहिए।
इधर जब अधिकारियों से मामले को लेकर बात की तो उन्होंने ट्रांसफार्मर बदलने की बात तो कह दी, लेकिन बिजली कब आएगी इस पर चुप्पी साध ली।
नहीं, पंद्रह दिनों से तो नहीं है बंद वहाँ पे सप्लाई। अभी हमें जो जानकारी मिली है, अभी दो दिन पहले ही मिली थी जानकारी, वो जानकारी मिलते ही अपन ने ट्रांसफार्मर बदलवा दिया है उसका।
आ, वहाँ पे महिलाएं कह रही हैं जो डी पी बदली जाती है बार बार धु धुआं छोड़ के बंद हो जाती है।
वो हीटर प्रोन एरिया है और वहाँ के लोग एक ट्रांसफार्मर से दूसरे ट्रांसफार्मर पे कुंदियाँ डालते हैं, जिस कारण से ट्रांसफार्मर फेल हो जाते हैं।
अच्छा, इसके लिए कुछ प्रयास किए जा रहे हैं बिजली विभाग।
इसके लिए जाते हैं मौके पे, तार हटा दिए जाते हैं, केस भी बनाए गए हैं, हीटर जब्ती की कार्रवाई भी की जाती है। ठीक है, करने के बाद भी लोग नहीं मानते हैं, तो कुंदियाँ डालते हैं।
फिलहाल तो अधिकारी बिजली कब आएगी इसको लेकर कुछ भी साफ साफ नहीं कह रहे हैं, लेकिन महिलाओं ने मामा से इसको लेकर गुहार लगाई है। अब देखना होगा अगर मामा तक अपने बहनों का ये संदेश पहुंचता है तो वो इस पर क्या संज्ञान लेते हैं। शिवपुरी से प्रमोद भार्गव की रिपोर्ट, MP Tak.